नमस्कार दोस्तों, 1.5 महीने के बाद जो मैंने प्रैक्टिकल किया था उसका जो रिजल्ट आया है वो एकदम से 100% रिजल्ट मिला है। इसलिए दोस्तों आज इस वीडियो में जो मैं आपको रेमेडी बताने वाला हूं, एक महीने के अंदर अंदर आपके सफ़ेद बाल कुदरती तरीके से, नेचुरल तरीके से हमेशा के लिए काले हो जाएंगे। क्योंकि इस वीडियो को मैं आगे भी अपलोड कर सकता था, लेकिन इसके जो मेरे को परिणाम मिले हैं वो बहुत अच्छे परिणाम मिले हैं, इसलिए मैंने आज इस वीडियो को अपलोड करना सोचा ताकि आपको इसका पूरा फ़ायदा मिल सके। मैं आपका दोस्त Ranu Patel आपका दिल से स्वागत करता हूं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो ज़रूर ही सब्सक्राइब कर लेना। रेमेडी अच्छी लगे तो लास्ट में एक प्यारा सा कमेंट कर देना। लाइक नहीं किया तो अब भी एक लाइक कर दो, लास्ट में आप भूल जाते हैं। चलिए फ्रेंड, मैंने क्या प्रैक्टिकल किया था मैं आज आपको एक एक बात ध्यान से बताऊंगा ताकि आपको समझ में आए और आप अपने सफ़ेद बाल हमेशा के लिए काले बना सकें। यदि आपके समय के पहले सफ़ेद बाल हो चुके हैं तो उनको हमेशा के लिए काले कैसे बना सकते हैं। फ्रेंड, मान लीजिए आप 100 ग्राम की कोकोनट ऑयल की शीशी लेके आते हैं। नारियल का तेल आपको 100 ग्राम लेना है। मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, जैसे आप 100 ग्राम नारियल का तेल लेके आए तो कम से कम आपको इस नारियल के तेल के बराबर ही आपको कड़ी पत्ते लेने हैं। इसे आप मीठा नीम पत्ते भी बोल सकते हैं, ठीक है। 100 ग्राम नारियल का तेल ले लीजिए और 100 ग्राम कड़ी पत्ते ले लीजिए। कड़ी पत्तों को धोकर किसी बर्तन में रख दीजिए, फिर उसमें आप 100 ग्राम नारियल का तेल डाल दीजिए। इसको आपको गर्म करने के लिए रख देना है। धीमी आंच में इसको गर्म कीजिए, धीमी धीमी आंच में इसको गर्म कीजिए और किसी चम्मच से इसको हिलाते रहिए और इसको तब तक हिलाइए जब तक कि कड़े नीम के पत्ते पूरे तरीके से जल ना जाएं, यानी कि इनको पूरा नहीं जलाना है, इसका कलर ब्राउन कलर का हो जाएगा। ये अपना रस पूरा उस ऑयल में छोड़ दें। फिर इसको निकाल कर नीचे रख दीजिए, ठंडा होने के लिए रख दीजिए। फिर आपको एक काम और करना है।
आपको फिर 100 ग्राम नारियल का तेल लेना है। उस 100 ग्राम नारियल के तेल में आपको करीब 50 ग्राम, उसका आधा आपको आंवला पेस्ट पाउडर उसमें डाल देना है। जिस तरह से आपने कड़ी पत्ते इस तेल में पकाए थे, ठीक उसी तरह से आपको आंवला पेस्ट डालकर उस नारियल के तेल में इसी तरीके से पकाना है। फिर इसको ठंडा होने के लिए रख दीजिए। दोनों ऑयल को मिक्स करके जब पूरे तरीके से ठंडा हो जाए, फिर आप एक किसी कांच की शीशी या स्टील की शीशी, मैं आपको कांच या स्टील की शीशी की बोल रहा हूं, आपको या फिर स्टील का बर्तन या फिर कांच की शीशी, आपको किसी प्लास्टिक शीशी में इसको बंद करके नहीं रखना है। आप इसको 3 महीने तक रख सकते हैं, 3 महीने तक आप इसका उपयोग कर सकते हैं। 3 महीने के बाद यदि आपका बचता है तो इसको हटा दीजिए। आप जब भी बाल में ऑयल करें इसी ऑयल से कीजिए। 1 महीने कर लेना फ्रेंड, 1 महीने आपके सफ़ेद बाल ऑटोमेटिक तरीके से काले होने लगेंगे। ऐसी शाइनिंग आएगी, ऐसी सुंदरता आएगी, इतने सॉफ्ट हो जाएंगे कि आप मुझे बार बार याद करोगे कि कितना प्यारा, कितना अच्छा वीडियो आपने बना के दिया है। तो फ्रेंड इस वीडियो को शेयर भी करना आपके दोस्तों के लिए, आपके रिश्तेदारों के लिए। तो फ्रेंड बताना कैसा लगा आज का वीडियो। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नमस्कार।